दोस्तों, ये वीडियो यूनिवर्सिटी व कॉलेज में पढ़ने वाले उन छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है जिनका एग्जाम 2022 में होने वाला है, यानी कि आने वाले दिनों में होने वाला है। तो वीडियो को आप लोगों को पूरा देखना है, पूरी अपडेट जो भी आई हम आपको बताएँगे और आपको वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है, जिससे आप लोगों को पूरी और सही जानकारी मिल सके। बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपसे आपकी परीक्षा से जुड़ी जो अपडेट आए वो हम आपको बताएँगे। इससे पहले आप चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। कोई भी अपडेट आए परीक्षा से जुड़ी या भी एग्जाम की डेट को लेकर या स्कीम लेकर हम आप तक प्रोवाइड करें तो आप तक पहुँच सके, इसलिए प्रोसेस कर लीजिएगा। पहली बड़ी अपडेट की ओर बढ़ेंगे, जो कि सबसे पहली बड़ी अनाउंसमेंट हुई है। हालाँकि आप सभी को मालूम है कि कोविड की वजह से काफ़ी यूनिवर्सिटी ने परीक्षाएँ स्थगित कर दी, लेकिन कुछ यूनिवर्सिटी अब कह रही है कि हम परीक्षाएँ कराएँगे, लेकिन डेट की अनाउंसमेंट कर रही हैं और कह रहे हैं कि हम बाद में कराएँगे, लेकिन डेट की अनाउंसमेंट कर दे रही हैं। तो वहीं पर दिल्ली यूनिवर्सिटी से संबद्ध जितने भी कॉलेज हैं या फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी वाले छात्र हैं, उन्होंने उनकी ओर से अपडेट आई है। दिल्ली यूनिवर्सिटी की ओर से लिखा, Delhi University to conduct open book exam for odd semester in March April. यानी बताया जा रहा है कि तो जो दिल्ली यूनिवर्सिटी है वो मई, ठीक है, मई में परीक्षाएँ कराने की बात कह रही है, यानी कि जो वो परीक्षाएँ हैं वो मार्च और अप्रैल में कंडक्ट कराएगा। चलिए इसमें थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं। हालाँकि अन्य यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अगर हो सकता है ये यूनिवर्सिटी परीक्षाएँ इस महीने में कराए तो हो सकता है अन्य यूनिवर्सिटी भी कराएँ, तो आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिएगा क्या क्या रूल्स है इसमें। लिखा है कि डी में मई की परीक्षा ऑफलाइन मोड में होंगी, यानी कि जब भी एग्जाम होंगे दिल्ली यूनिवर्सिटियों में, यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी में वो परीक्षाएँ ऑफलाइन होंगी, यानी कि आप लोगों को एग्जाम सेंटर पे एग्जाम देने जाना होगा। लिखा है कि दिल्ली विश्वविद्यालय में सत्रह फरवरी से ऑनलाइन पढ़ाई शुरू होने जा रही है, साथ ही दो साल बाद परीक्षाएँ भी ऑफलाइन होंगी। मई में दूसरे, चौथे, छठवें व आठवें सेमेस्टर की परीक्षाएँ ऑफलाइन होंगी, जबकि पहले पहले से तय मार्च में होने वाली ए, पहले, तीसरे, पाँचवें सातवें सेमेस्टर की परीक्षा ओपन बुक एग्जाम ओबीआई से आयोजित किया जाएगा। डीयू परीक्षा शाखा ने वर्किंग ग्रुप परीक्षा की सिफारिश के आधार पर यह फैसला लिया है। परीक्षाओं को लेकर विस्तृत दिशा निर्देश जल्द ही जारी किए जाएँगे। उधर डीयू यानी कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के छह शिक्षकों ने इसका विरोध भी शुरू कर दिया है और लिखा है कि शिक्षकों का क्या विरोध है, यहाँ पर आप लोग देख लीजिए। हालाँकि यहाँ पर लिखा है कि डीयू में ओबीओ, ठीक है, यानी कि ओपन बुक एग्जाम में परि, अभी परीक्षा परीक्षा लिए जाने के फैसले पर शिक्षकों ने आपत्ति जताई है। शिक्षक संगठन इंटेक के अध्यक्ष डॉक्टर पंकज गर्ग का कहना है कि यदि पहले सेमेस्टर की परीक्षा, ठीक है, यदि पहले सेमेस्टर की परीक्षा ओबीआई मोड में होनी है तो छात्रों को सत्रह फरवरी से ऑफलाइन मोड की कक्षाओं में बुलाने का कोई मतलब नहीं है। यानी कि दिल्ली यूनिवर्सिटी कह रहा है कि हम जब भी परीक्षाएं कराएंगे मई के महीने में दूसरे, छठे और आठवें सेमेस्टर की वो परीक्षाएं ऑफलाइन कराएंगे। लेकिन वहीं पर एक बात और उठ रही है यहीं पर, जबकि पहले से ठीक पहले से तय था कि मार्च में होने वाली पहले, तीसरे, पाँचवें सेमेस्टर की परीक्षा ओपन बुक के आधार पर कराई जाएंगी, तो उसी को लेकर छात्र विरोध कर रहे हैं। हालांकि अभी तो विरोध चल रहा है, लेकिन आने वाले दिनों में जैसे भी यूनिवर्सिटी फाइनल निर्णय लेगा कि परीक्षाएं किस आधार पर कराएंगे, कैसे कराएंगे, तो हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे। लेकिन अभी के लिए जो डीयू है वो ठीक है, डीयू जो है वो आप सभी की जो परीक्षा है वो मई महीने में कह कराने की बात कह रहा है और ऑफलाइन कराने की बात कर रहा है, तो आप इसी के हिसाब से तैयारी करिएगा, ठीक है। और दूसरी अपडेट हम आपको दिखा देते हैं, दूसरी अपडेट कौन सी है, तो कि आ रही शेखा यूनिवर्सिटी की ओर से। शेखा यूनिवर्सिटी की ओर से ये अपडेट आ रही है, इसमें लिखा मई में होंगे यूजी एग्जाम, सिलेबस में कटौती नहीं, तीन घंटे का पेपर होगा। तो शेखा यूनिवर्सिटी शेखावटी यूनिवर्सिटी कह रहा है कि हम मई में जो B A B S C B com की जो परीक्षाएँ हैं वो हम कराएंगे और सिलेबस में कोई भी कटौती नहीं की जाएगी और तीन घंटे का जो क्वेश्चन पेपर वो तीन ही घंटे का रहेगा। तो अनाउंसमेंट हुई है, तो आप जो शेखावटी से समृद्ध जितने भी कॉलेज के छात्र हो मई में उनके एग्जाम होंगे B A B S C B com के, उस हिसाब से तैयारी करिए और तीन घंटे का आप सभी का एग्जाम होने वाला। तो ये रही कुछ बड़ी अपडेट जो कि आपको बताना जरूरी था, मैंने इसलिए वीडियो बना दी। आई होप आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा। कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है, कोई कोई भी यूनिवर्सिटी का कोई अपडेट चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, हम कोशिश करेंगे आपकी भी यूनिवर्सिटी पे वीडियो बनाने की, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।